हेलो, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटीज़ के एंट्रेंस टेस्ट के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं कि एंट्रेंस टेस्ट जो होने हैं सेशन 21-22 के, वो कब तक हो सकते हैं, क्या कोई नोटिस आया है एंट्रेंस टेस्ट के रिगार्डिंग, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर हम बात करें लेटेस्ट नोटिस, तो लेटेस्ट नोटिस जो आया हुआ है वो आया हुआ है करेक्शन इन एप्लीकेशन फॉर्म का। तो अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ करेक्शन करना चाहते हैं, कुछ मिस्टेक्स हो गई है, नेम, डेट ऑफ बर्थ और क्या-क्या चीज़ें आप करेक्शन कर सकते हैं, ये इस नोटिस में मेंशन है। इस नोटिस की वीडियोस ऑलरेडी चैनल पे अपलोड हो गई है, मैं वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वो आप देख सकते हैं। हम बात करते हैं एंट्रेंस टेस्ट के बारे में। एंट्रेंस टेस्ट कब हो सकता है और नोटिस कब तक आ सकता है। अगर हम बात करें एंट्रेंस टेस्ट होने की, तो एंट्रेंस टेस्ट जो होने के चांसेस दिख रहे हैं, जो एक्सपेक्टेड है कि आपका अगस्त एंड से, अदरवाइज सितंबर में तो एंट्रेंस टेस्ट कंफर्म चांसेस है पूरे पूरे हम कह सकते हैं कि हो जाएंगे, क्योंकि इससे ज़्यादा तो लेट नहीं होगा, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो अगर हम बात करें कि जो एंट्रेंस टेस्ट की बात करें एक्सपेक्टेड कब हो सकते हैं, तो एक्सपेक्टेड हमारे एंट्रेंस टेस्ट होने के चांसेस है ज़्यादातर कि अगस्त एंड से आपके एंट्रेंस टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे और सितंबर में जहाँ तक है एंट्रेंस टेस्ट भी हो जाएंगे। ठीक है, अब बात करते हैं नोटिस कब तक इसके रिगार्डिंग आपको अपडेट देखने को मिलेगा। इसके रिगार्डिंग अपडेट आपको जो है 5 से 10 दिन में देखने को मिल जाएगा नोटिस का अपडेट। और अगर हम बात करें नोटिस आएगा उसके बाद आपको कितना दिन टाइम दिया जाएगा, नॉर्मली अगर हम बात करें कि अगर जैसे आज कल में नोटिस आता है तो ये मान के चलिए कि 15 से 20 दिन बाद आपके एंट्रेंस टेस्ट ज़रूर स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अगर मान लीजिए 10 तारीख को नोटिस आता है तो ये मान के चलिए 25 अगस्त से आपके एंट्रेंस टेस्ट स्टार्ट हो सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। ऐसा नहीं है कि नोटिस आपको 2-3 महीने, एक डेढ़ महीने का टाइम दिया जाएगा, नहीं। नोटिस में ये मान के चलिए आपको सिर्फ और सिर्फ 10 से 15 दिन का गैप हो सकता है कि उसके बाद से आपके एंट्रेंस टेस्ट स्टार्ट हो जाएँ। तो ये मान के चलिए आप अगस्त एंड से आपके एंट्रेंस टेस्ट स्टार्ट होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। उसी हिसाब से आप अपने कोर्स की एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन करते रहिए। बाकी जैसे ही अपडेट आएगा मैं आपको वीडियो बना के इन्फॉर्म कर दूंगा। Thank you.